नमस्कार दोस्तो स्वागत है आप सभी का अपने YouTube चैनल Perfect Study J 에स में दोस्तो हम लोग बीहार दरोगा मिंस का जो परैक्टी सेट कर रहे हैं उसमें आज हम लोग प्रैक्टी सेट नमर 15 को करेंगे इससे पफले दोस्तो हम लोग 14 परैक्टी सेट कर चुके हैं अगर उसे आपने नहीं देखे हैं तो मेरे प्लेलिस्ट में जाकर उसे देख सकते हैं और दोस्तो यह प्रैक्टिस एट जो हम लोग कर रहे हैं यह आपको KBC नैनो बुक से कर रहे हैं और दोस्तो आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लेज इसे सब्सक्राइब कर लें इसे लाइक करना न भूलें दोस्तो में सेर करें Facebook वार्षव टेलिग्राम के माध्यम से अगर दोस्तो आपको इसका PDF चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में हम टेलिग्राम का लिंक दे दिये हैं आप लोग वहां से प्राप्त कर सकते हैं अपको चला रहे हैं आपको विद्या शागर प्प्लिकेशन का एक नया बुकाया हुआ है ज्याइन बिंदुजीशरी केडमी का उससे से हम लोग उसका भी प्राप्तिस एट कर रह रहे हैं आप लोग उसे भी जा करके देख सकते हैं तो चले दूस्तो स्टार्ट करते हैं आजका practice have आजका पहला question हो जाएगा कारा की निमलिखित में से कौन सा बहुलक एक thermoplastic नहीं है एक कडाई टेंसर हो जाएगा option number B यानि कि नियो प्रिन नियो प्रिन एक thermoplastic नहीं है नियो प्रिन क्लोरो प्रिन का उच बहुलक है और यह एक प्राकिर्तिक कृति मुरबबर है तता इसका उप्यूग पाइप बिल्ट आदी बनाने में होता है जोस्तो कोई भी कोशन में डाउट लगे आप कमेंट करके पूछ रखते हैं इसका राइट एंसर ओप्सन नमर बी होगा कोशन मर दो करके जीन के भीतर अनुक्रम अधार में पडिवर्तन कहलाता है दो कराइट एंसर हो जाएगा ओफ्सन नमर ए यानिकी उत्पडिवर्तन जीन के भीतर अनुक्रम अधार में होने वाले पडिवर्तन को उत्पडिवर्तन कहते हैं आफ्सन नमर A इसका राइटेंसर हो जाएगा कोशन नमर 3 कड़ा कि हिर्दय रुग्यों को अधिक मात्रा में नहीं लेना चाहिए तीन का राइटेंसर हो जाएगा आफ्सन नमर D यानि कि वसा हिर्दारोग्यों को अधिक मात्रा में वसा का पड़ियोग नहीं करना चाहिए नेक्स दिख लेते हैं कोश्चन नमर चार करा कि फंक ने निमलिखित में से किसका अविस्कार किया था चार का राइटेंसर हो जाएगा ओफसन नमर ए यह विटामिन का अविस्कार किया था नेक्स दिख लेते हैं कोश्चन नमर पाच करा कि कोशिका का सकती सुरूत होता है पाच का राइटेंसर हो जाएगा ओफसन नमर बी माइट्रो कॉंडिया माइट्रो कोंडिया को सीकाओं में उपस्तित एक अत्यांत सुक्षम सनचना है जो श्रशन किरिया के माध्यम से उर्जा मुक्त करती है माइट्रो कोंडिया को को सीका का सक्ति स्रोत कहते हैं नेक्स देख लेते हैं कोस्चन नमर छे कहड़ा कि अन्टारक्टिका में तीसरे भारतिय सोध केंदर की आधार सीला जिस नाम से रखी गई है वह है छे कराइट अन्सर हो जाएगा ओफसन नमर बी भारती नेक्स देख लेते हैं कोस्चन नमर साथ साथ में कहड़ा कि खून चूसने वाली वाले जीव है साथ का राइट अन्सर हो जाएगा ओफसन नमर ए यानि की जोक जो है वहापको खून चूसने वाले जीव है ओफसन नमर ए इसका राइट अन्सर हो जाएगा साथ का राइट अन्सर हो जाएगा ओफसन नमर ए यानि की जोक कोशन नमर आठ आठ में को करा कि निमली खित में से कौन सा आवर्थ शार्नी का हिस्सा नहीं वनता है आठ का डाइटिन से हो जाएगा आपसन नमर B यानि की कैंसर जनक हेलो जोन लेंथ नाइट एउ एक्टी नाइट आवर्थ शार्नी मिक्रम सा 17-15 समुके तत्व है और आवर्थ शार्नी के कैंसर जनक तत्तों का कोई भी भाजन नहीं पाये जाता है कोशन नमर 9 9 में करा कि स्वेत परकास को नली में कैसे पाइदा करते हैं 9 के राइट एंसर हो जाएगा आपसन नमर B यानि की तंतु को गर्म करके Next दख लेते हैं कोशन नमर 10 10 करा की कौन सा इसमें शुमेलित नहीं है निमली खित में से कौन सा युगम शुमेलित नहीं है 10 कराइट एंसर हो जाएगा आपसन नमर D छटरक जो शौपोसी दे रहा है यह आपका सही नहीं है शौपोसी वे सजीव है जो सधारन अकारबनिक अनुग के जटिल कारबनिक योगिगों का निर्मान कर सकते हैं और पातप प्रकास संसलेशन की किरिया के द्वारा अपना भोजन श्वेम तयार करते हैं इसलिए उन्हें शौपोसी कहा जाता है यानि कि आपसन नमर्ड इसके कर आइट और हो जाएगा नेक्स देख लेते हैं कोशन नंमर्स 11 प्रकार कि कि इस पदार्थ को एक अन्पदार्थ के साथ गरम करने से अमल बनता है इगारा कराइट श्यपोसी नमर्ड इयानि कि सोडियम को राइड को सांधर शर्फियृक अमड के साथ गरम करने से हाइड अमल कहलाता है नेक्स दिख लेते हैं कोशन नमर 12 बारा में कहड़ा कि एलेक्ट्रिक फीजवाय और मिस्र धातू का बना होता है कि मिस्र धातू बारा कड़ाइट अंसर हो जाएगा आफसन नमर ए में नियून गलनांग होता है नियून गलनांग होता है क्वेशन नमर 13 तेरा में कहड़ा कि लैंगिक जनन से अनुवानसिक बीचरन कैसे होता है तेरा का राइट अंसर हो जाएगा आफसन नमर डी एनकी उप्रूक्त सभी जीन के शमिस्रन ब्लेडिंग से क्रोमोजूम में बदलाव से जीन के मिस्रन शफ या ओप सर नमर डी इसका राइट अंसर हो जाएगा को को स्वाइगा प्रूशन नमर चोदा करा कि गौट पॉर्टिकल क्या है करें को को स्वासल में कहड़ा की मिश्म्स बोसान है दूस्त आप और स्व्रेस्ऌ अम्रेंगे यह आपको आठ पिम में यानिक हैआ minister में मिलेगा next देख लेते हैं question no 15 खळा की बास्मति चावल के दाने पकाने प्र लंबे हो जाते हैं क्योंकि उसमें बाहूल है फंद्र कडाई टेंसर हो जाएगा option no A यानिकी lie-sin का next को और THIS देख लेते हैं question no सो इसे कि से इसकि kiss पाईरो कहा जाता है 16 कड़ाई टेंसर हो जाएगा ओफसन नमर बी यानि की बीकिरन ताप मापी पायरोमिटर एक बीकिरन अधालित तप मापी है नेक्स देख लेते हैं कोशन नमर 17 17 में आपको करा कि मलेरिया रूख की प्रभावी ओस्दी कुनेन का निस्कर्शन किया जाता है 17 की आपको निमली खित में से और शायुग्म जो है अफ़े सुमेलित नहीं है 18 के डाय इंसर हो जाया का अफ्सर नमर आपका सुमेलित नहीं है विटामिन और स्धिक रत यजिक आपका सुमेलित नहीं यह आपको गलत हो जाएगा विटामिन डी हमारे सरीर को कार परनाली की सुचार रूप से चलाने में और भूमिका निभाता है और विटामिन डी दो परमुक रूप है विटामिन डी टू और विटामिन डी थिरी और यह सरीर में कल्सियम और शुशित करने में मदद करता है औ और बिटामिन D की कमी से रिकेट से होता है, आप्सन नमर C इसका राइटेंसर हो जाएगा, कोश्चन नमर 19, कड़ा कि परकास के एक बिंदु सुरूत को दो श्रमनांतर शमतल दरपनों की मद रखने पर कितने परतिविम बनेंगे, उनिसके राइटेंसर हो जाएगा, आप्सन नमर D अनन्त परतिविम बनेंगे, नेक्ट दख लेते हैं, कोश्चन नमर 20, कड़ा की पॉंखे की रफ्तार किस पर निर्भर करता है, 20 कर आइटेंसर हो जाएगा, आप्सन नमर A यानि की वोल्टेज पर निर्भर करता है, सही नहीं है, पिली ने एक रूमन लेखक प्रकिर्तिवादी, दार्षनिक और सिननायक था, और The Natural History नावक पुष्टक इसी ने लिखी थी, लाइफ आप हैंसियोंग हुईली सही है, हिस्टोडियाल फिलिपिकल पाप पेश ट्रोग सही है, और The Histories हेरोडोटस सही है, नेक् 22 के राइट एंसर हो जाएगा ओप्सन नमर C, यानि कि माउंट वेटर ने, नेक्ष दख लेते हैं कोशन नमर 23, 23 में कड़ा कि British East India Company ने चाय के ब्यापाडिक एक अधिकार को खो दिया, 23 के राइट एंसर हो जाएगा ओप्सन नमर C, 833 के चाटर एक्ट के द्वारा, नेक्ष दख लेते हैं कोशन नमर 24, कड़ा कि हाली फदिती किस से संबंदित थी, 24 के राइट एंसर हो जाएगा ओप्सन नमर A, या आपको बंद हुआ मज़दूर से शंबंदित थी, 25 में कोड़ा कि लंदन में आयोजित निमलिखित गोल में समयलनों में किस में महात्मा गाधी उपस्तित थे, 25 के राइट एंसर हो जाएगा आपसन नमर B, यानि कि दीतिये गोल में समयलन में, नेक्स देख लेते हैं, कोशन नमर 26, 26 में कोड़ा कि लिमलिखित में से किस मुगल कलीन नहर का निर्मान फिरोसा की राज बहाव को पुनर जिवित करके किया गया, 26 के राइट एंसर हो जाएगा आपसन नमर B, यानि कि शहाव नहर, मुगल कलीन शहाव नहर का निर्मान फिरोसा की राज बहाव को पुनर जिवित करके किया गया, आफसरा नमर B, इसका राइट यंसर हो जाएगा Q27 Q27 में कहड़ा कि 1930 में महात्मा गाधी ने सवीने अवग्या अंदोलन कहां से प्रार्म किया था 27 गाधेज की 11 सुत्रिय मागो पर किसी परकार का द्यान ब्रेटिस सरकार ने नहीं दिया और 14 फरवर 1930 को सावर मती में कांग्रेस की एक बैठक में गाज़े जीकने दिरुति में शविने अवग्यान दोलन चलाने का निश्य किया गया कोशन नमर 28 करा कि असोक के ब्रामी अभी लेखो को सर पर्थम किषने पढ़ा था 28 करा आइटेंशर हो जाएगा आफसन नमर ए यानि की प्रिंसेप ने असोक की ब्रामी अभी लेखो का सर पर्थम पाथन अंग्रेज अधिकारी और विद्वान जेम्स प्रिंसेप ने किया था आप्सन नमर ए इसका राइट एंसर हो जाएगा कोश्चन नमर ट्विंटिनाइन कड़ा कि भारत ट्रेड उनियन कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कोन थे 29 का राइट एंसर हो जाएगा आप्सन नमर सी यानि कि लाला लाजपतराई भारत में ट्रेड उनियन कांगरिस के अस्थापना 1920 में बंबई में हुई और इसके अस्थापना का कारण 1919 में अंतराष्टिये स्रम संगठन के अस्थापना था और इसके प्रतम अध्यक्ष लाला लाजपतराय तथा उपाध्यक्ष जोसेफ बैप्टिस्ट थे नेक्ष देख लेते हैं कोशन नमर आपको 30 करा कि महात्मा बुध का महापड़ी निर्वान कहा हुआ था 30 का राइटेंसर हो जाएगा आपसन नमर C कुशी नगर में नेक्ष देख लेते हैं कोशन नमर 31 में आपको कहड़ा है कि देव बंद के उस बिद्वान का नाम बताएं जिन्होंने स्वतंतरता अंदुलन में महत्यपून भुमी का निभाई 31 का राइटेंसर हो जाएगा आपसन नमर A यहने कि अपुल कलाम अजाद नेक्ष देख लेते हैं कोशन नमर 32 में कोड़ा कि ब्रिटीश सरकार की ग्रीशम कालीन राजधानी थी 32 का राइटेंसर हो जाएगा आपसन नमर C यहने कि शिमला ब्रिटीश सरकार के द्वारा 1866 में शिमला को ग्रीशम कालीन राजधानी घोशित किया गया था नेक्ष देख लेते हैं कोशन नमर 33 करा कि सिक्किम का भारत में भी लैक किस ने किया 33 का राइटेंसर हो जाएगा आपसन नमर C लॉट डलहाव जी के द्वारा किया गया नेक्स दख लेते हैं कोश्चन नमर 34, कड़ा कि कौन सा प्राचीन भारतिय गरंत दार्शनिक गरंत माना जाता है, 34 कर आइटेंसर हो जाएगा आपसन नमर C, यानि की उपनी सद, नेक्स दख लेते हैं कोश्चन नमर 35, कड़ा कि मुदररा राक्षा सनाटक का लेखा कोन है, 35 कर आइटेंसर हो जाएगा आपसन नमर B, यानि की विशाक दत, कोश्चन नमर 36, निमलिखित में से कौन सी संक्या पूर्ण बर्ग नहीं है, इसका आइटेंसर हो जाएगा आपसन नमर C, कोश्चन नमर 37, 37 का कोश्चन हम आपको दिखा देते हैं, आप लोग स्क्रिन सोट किसे बना सकते हैं, 37 का राइटेंसर हो जाएगा आपसन नमर C, यानि की 240, कोश्चन नमर 38, 38 का राइटेंसर हो जाएगा आपसन नमर A, यानि की पच्छिम, दोस्तों आपको इसका PDF शाहिए, सलूसन के साथ आप टेलिगरम का लिंक देंगे, वहां आप जोईन किजिए, आ 49, 49 का राइट एंसर हो जाएगा आपसन नमर A, यानि की 20 घंडे, कोश्चन नमर 40, 40 का राइट एंसर हो जाएगा आपसन नमर B, यानि की 49, इसका राइट एंसर हो जाएगा 40 का आपसन नमर B, next देख लेते हैं question number 41 कोड़ा की निमली खित में से कौन सी संख्या का बर्गमूल एक अपड़ में संख्या है 41 का राइट एंसर option number A हो जाएगा question number 42 42 आप लोगे screen shot इसका ले करके बना सकते हैं question number 42 इसका राइट एंसर हो जाएगा option number B यानि कि उत्तर हो जाएगा next देख लेते हैं question number 43 43 में इसमें 4, 6, उसके बाद 8, उसके बाद 10 बढ़ेगा उसी तरह आप इसको solve किजेगा इसका right answer हो जाएगा option number A यानि कि 54 question number आपको इसका value जो है यानि कि इसका value इतना दिया हुआ है तो आपको इसका value निकालना है चोवालिस का right answer हो जाएगा option number D next देख लेते हैं question number 45 में जो है इस star को आपको इतना है तो मार्स को क्या लिखेंगे तो यहां पर देखिए change कर दिया है यानि कि यहां पर A को यहां कर दिया है उसके बाद उसके बाद क्या किया है कि इस जो है उसको यानि कि उसके बगल्म कर दिया है और उसके बाद R को यहां पर कर दिया और T को उसी तरह आपको इसको भी किजिएगा तो इसके right answer हो ऐने की Rs. A कोशन 66 माफ किजेगा 46 इसका राइट एंसर हो जाएगा ऑफसन नमर सी यान की 15 सेकेड्ड नेख्श दख लेते हैं कोशन नमर 47 से बेन को फोटी सेबन का राइट एंसर हो जाएगा ऑफसन नमर बी यानिकि दक्षिन पूरू कि दूस्तों यह आपको शॉल्फ किजिएगा इसका राइट एंसर आपसन नमर बी आ जाएगा कोशन नमर फोटी से बेन पहले आपको इसमें देखना है कोडा के नीचे दी गई आकिरत्यू है और यहां पर आपको सश्ट बूज है तो उससे अधिक दिया हुआ है यहां पर डॉट इसलिए यह आपको भीन हो जाएगा यानिके 48 कराइट इंसर जोन हो जाएगा option number यानिके a हो जाएगा यानिके d यानिके a में जो d दिया हुआ है नेक्श दख लेते हैं question number 49 49 कराइट इंसर हो जाएगा option number a question number 50 50 कराइट इंसर हो जाएगा option number a एक किस्सो नबबे रुपे question number 51 कराग इसको सरल करना है इसका राइट इंसर हो जाएगा option number d यानिकी 8 बटा 7 इसका LCM आप लुग निकालिएगा और लगुत्तम शमापोर्तक और महत्तम शमापोर्तक उसके बाद इसका महत्तम निकालिएगा और दोनों निकालिएगा तो इसका राइट इंसर हो जाएगा option number d यानिके तीसा नूपाद एक 53 में करा कि भारत में कट कूर उद्योग क्या है तीरपन का राइट इंसर हो जाएगा option number d इन में से सभी विदूत कोईला पेट्रोलियम पदार जो है वो आपका कूर उद्योग है नेक्श देख लेते हैं question number 54 करा कि निमन में से कून से दो परोख्ष कर है 54 करा राइट इंसर हो जाएगा option number c यानिकी बिक्रिकर और उद्पाद सुलक जो हना है यह आपको दो परोख्ष कर है करा कि भारत में ओद्योगिक बीत का कुन सा इन वे से शुरूत नहीं है पचपन का डाइट अंसर हो जाएगा ओफसन नमर B नाबाड नाबाड जो नहें ओद्योगिक बीत का शुरूत नहीं है नेक्स देख लेते हैं कोशन नमर 56 कोशन नमर जो है वह 56 है करा कि भारतिये अर्थ ब्यवास्ता में किस पंच बरसी योजना काल के दोरान कीमत अस्तर घाटा 56 कर आइट असर हो जाएगा ओफसन नमर C यानि कि चोथी योजना जो की 1979 से आपको 74 तक थी इसमें कीमत अस्तर में कमी आई थी नेक्स देख लेते हैं कोशन नमर 57 करा कि वह दूसरी महिला कौन है वह दूसरी महिला कौन है जिन्होंने मार्स मिशन पर नासा के साथ उरान भरी संताउन का राइट असर हो जाएगा आपसन नमर C यानि कि जसलीन कोर और जोसन कोशन नमर 58 करा कि यादि किसी कोड में टेवल को इतना तो चेर को क्या लिखेंगे तो यहां पर देख लिए कि T का 20 होता है U का 1 किस यानि कि 2 बढ़ रहा है उसके बाद B का जो होता है 2 और E का 5 होता है यहां पर 3 बढ़ रहा है फिर L का यानि कि 4 बढ़ रहा है उसी तरह यानि कि 20 का टी का 20 होता है यानि कि एक दो तीन चार पांच इसी तरह बढ़ रहा है इसका राइट एंसर हो जाएगा ऑफसर नमर B यानि की बी नमर हो जाएगा नेक्स देख लेते हैं कोशन नमर 59 कोशन नमर 59 में कर रहा कि one family one job योजना किस राज में शुरू की गई है उन कोशन नमर 60 में कर रहा है कि वीजन 2024 इंडिया दस्तेवेश संबंदीत है साथ का राइट एंसर हो जाएगा आफसर नमर सी या आपको आर्थिक विकास से शंबंदीत है कोशन नमर 61 में कर रहा कि जैसे जैसे अर्थ व्यवस्ता बिक्सित होती है राष्टी आए में तृतिय सकत्ष्रिक शेत्र का अंज सक्षट कर राइट रहत्यूंसरण और सी यानिकी बढ़ता जाता है के कोशन नमर 62 क कर कि भारत में सबसे पुराना ब्रीःद उद्योग है 62 कराई टेंसर हो जाएगा आपसा नमर C यानि कि सूती बस्त्र उद्योग Next देख लेते हैं कोशन नमर 63 63 में आपको कवड़ा कि टारनेडो पृत्वी की एक भेंकर आधी है जो मुक्त उठती है 63 कराई टेंसर हो जाएगा आपसा नमर A या आपको अमेरिका में उठती है Next देख लेते हैं कोशन नमर 5064 अधो लिखित स्रिंकला में अगली संख्या कौन सी आएगी इसका राई टेंसर हो जाएगा आपसा नमर D यानि कि 481 यानि कि 5 गुने 3 माइनस 1 कीजिएगा 16 हो जाएगा 16 गुने 3 प्लस जो है वहाँ 3 कीजिएगा आप कीजिएगा 5 गुने 3 प्लस 1 कीजिएगा तो 16 16 गुने 3 प्लस 1 कीजिएगा तो 51 एकावन कुमने तीन प्लस पांच कीजिएगा तो 100 ठावन और 100 ठावन गुने तीन प्लस साथ कीजिएगा तो 481 हो जाएगा यानिकि आपस नमर्डिक को नमट 65 करा कि δो अमेरिकी जा रहे हैं एक दूसरे के बेटे का पिता है उन्दू दोनोंमे क्या संबंद ते पैस्ट कराई टेन्सर हो जाएगा option no.d याने की पती-पतनी का याने की option no.d Ho जाएगा इसको आप लोगबनाईएगा इसका right answer option no.d आएगा देख लिजेगा इसको solve कीजेगा इसको next देख लेते है कोशन no. 64 66 तो कि एक कोड भासा में इतना को उसकोट भासा में कॉफी को क्या कर लिखेंगे उसकोट भासा में कॉफी 66 का राइट अंसर हो जाएगा आफ्शन नमर एनिकी B 40 विसकोट का फोता है एनिकी B का 2, I का 9, S का 19, C का 3, U का 21 उसके बाद I का 9, आफे T का 20 होता है सबको जोड़िये गाते, इसके राइट अंसर 83 आएगा उसी 13 में भी आपको करना है नेक्स देख लेते हैं, क्वेशन नमर 67 67 में आपको कहड़ा कि तेल यह उप्राकिर्तिक गैस आयो कब अस्थापित हुआ 67 कर आइट अंसर हो जाएगा आपसन नमर D, 1906 में क्वेशन नमर 68 में सुची 1 और सुची 2 को आपको मिलान करना है 68 कर आइट अंसर हो जाएगा आपसन नमर D, यान कि भारतिय सस्त्र अधिनियम जो है वो 7888, यानि 78, शाही पद अधिनियम 866 हो जाएगा उसके भारतिय उची नियाले अधिनियम जो है 1861 और भारतिय वीबाब विक्षेद अधिनियम 1879 यानि कि 68 कर आइट अंसर अपसन नमर D हो जाएगा कोशन नमर 69 कर आइट अंसर हो जाएगा आपसन नमर B, लोग सभा का सदस्र कोशन नमर 70 70 में आपको कह रहा है कि लोग सभा के अधिवेशन गठित करने है तू गणपूर्थी कितनी है 70 कर आइट अंसर हो जाएगा आपसन नमर B, यान कि सदन के सदस्रों की कुल संख्या का दस्वा भाग 71 में कह रहा है कि भारती रिजर्ब बैंक के दोड़ा CRR में ब्रिधी से 71 कर आइट अंसर हो जाएगा आपसन नमर B, यान कि अर्थ व्यवस्ता में मोधरिक तरलता में कमी आती है नेक्स देख लेते हैं, कोश्चन नमर 72 कड़ा की भुगतान संतूलन में नहीत होता है, 72 कर आइट अंसर हो जाएगा आपसन नमर D, उप्रोक्त सभी, द्रिस भियापार, अद्रिस भियापार और रीन, तीनों जो है नहीत होता है कोश्चन नमर 73 इसको आप लोग शॉल्फ कीजिएगा तो इसकर आइट अंसर हो जाएगा आपसन नमर D, कोश्चन नमर 74 में कड़ा के दिल्ली को इतना तो इसको क्या लिखेंगे, तो D का 4 होता है, H का 8, और E का 5, और I का 9, यानि कि सम में 4-4 को बढ़ रहा है, तो 74 कर आइट अंसर हो जा जाएगा आपसन नमर D, यानि कि 125 परसेंट, कोश्चन नमर 76, 76 में कह रहा है, आपको ब्लोड रिलेशन का कोश्चन है, इसका राइट अंसर हो जाएगा आपसन नमर B, यानि कि बहन, कोश्चन नमर 77, 77 तो रहा है, आप लोग इसका स्क्रीन शोट ले करके बना सकते हैं, 77 क कोश्चन नमर 78, निमलिखित में से कौन सी संख्या इतना का बर्गमूल है, 78 का राइट अंसर हो जाएगा आपसन नमर C, 146, कोश्चन नमर 79 दी गए से रिंखला में अगला पत कौन सा होगा, इसका राइट अंसर हो जाएगा आपसन नमर A, यानि कि 80S, नेक्स देख लेते हैं, कोश्चन नमर 80, में कहड़ा कि गौतम बूत के द्वरा अपने धर्म में दिक्षित किया जाने वाला अंतिम व्यक्ति निमलिखित में से कौन था, 80 का राइट अंसर हो जाएगा आपसन नमर D, यानि कि शूभद, कोश्चन नमर 81, 81 में कहड़ा कि म आतरी मंतर के नाम से प्रसीद मंतर स्वरपरतम किस ग्रंथ में मिलता है, 82 के राइट अंसर हो जाएगा अपसन नमर C, कि आपको रिंग वेद में मिलता है, और इसकी रचना विश्वामेत्र के द्वरा की गए थी, और यहां सूर्य देवता को श्रमरपित है, कोश्चन नम B, एक खैराती अस्पताल था, नेक्स देख लेते हैं, कोश्चन नमर 84, 84 में करा कि उत्तर भारत में चांदी का सीख का टंग का जारी करने वाला कौन मध्यकालीन सासक था, 84 के राइट अंसर हो जाएगा आपसन नमर E, यानि की इलत उतमिस, नेक्स देख लेते हैं, जहांगीर के दरबार में ब्रिटिश सासक जिम्स प्रतम का राजदूत था, 85 का राइट अंसर हो जाएगा ओपसन नमर E, यानि की बिलियम हौकिन्स, 608 SP में कैप्टन बिलियम हौकिन्स, इंगलेंड के राजजा, जिम्स प्रतम के राजदूत के रूप में जहांगीर के दरबार में आया था, कोशन नमर 86 में सुची वान और सुची टू को मिलान करना है, 86 का राइट अंसर हो जाएगा, ओपसन नमर E, यानि की लेडी कैथरीन मेव, जो है ओह मदर इंडिया, लोडी कालिंसन जो हो जाएगा, ओह फ्रीडम एट मिडिनाइट, राम मन ओहर लोहिया, यानि की गिल्टी मैन, आप इंडियन पार्टीशन, और जवाहर लल नहरू, य 86 का राइट अंसर, ओफसन नमर E हो जाएगा, नेक्स देख लेते हैं, कोश्चन नमर 87, कड़ा की 1942 में कांग्रेस के बंबई अधिवेशन में किसके द्वारा भारत छोरो प्रस्ताव प्रस्तावित किया गया था, 87 के राइट अंसर हो जाएगा, ओफसन नमर E, यानि की जो अधिवेशन में महात्मा गांधी ने कहा था, कि गांधी मर सकते हैं प्रन्तु, गांधी वाध हमेशा बना रहेगा, 88 के राइट अंसर हो जाएगा, ओफसन नमर E, यानि की कड़ाची अधिवेशन 1931, नेक्स देख लेते हैं, इसके राइट अंसर हो जाएगा, ओफसन नम D, एनि की कड़ाची अधिवेशन, भारती राष्टिय कांग्रिस का 45 अधिवेशन जो हुआ था, वह कड़ाची में हुआ था, इसके अधिवेशन में मोलिक अधिकार का प्रस्ता अपास किया गया, ओफसन नमर D, इसके राइट अंसर हो जाएगा, कोशन नमर 89 कराएगा, क माउंट वेटन यूजना अधार बनी, 90 कराइट अंसर हो जाएगा, ओफसन नमर C, यानि की देश के विभाजन की, माउंट वेटन यूजना 3 जून 1947 को देश के विभाजन का अधार बनी, और इस यूजना को 3 जून यूजना के नाम से भी जाना जाता है, कोशन नमर 98 में क कि 1937 में प्रांतों में मंतरी मंडल के निर्मान के उपरांत कांग्रेस का सासन कितने महीने चला था, एक आनवेर कराइट अंसर हो जाएगा, ओफसन नमर A, यानि की 28 महीने, नेक्ट दख लेते हैं, कोशन नमर 92, 92 में करा कि डेकन एजूकेशन सोसाइटी के अस्थापना से कोन सम्बंधित था, बानवेर के डाइट अंसर हो जाएगा, ओफसन नमर A, यानि की जस्टीस रांडे, जस्टीस डेकन एजूकेशन सोसाइटी के अस्थापना बर्स 1884 इसपी में मुलत नीव इंगलिस स्कूल के फ्राराम के साथ पूने में की गई थी, और 1984 में डेकन इसका राइट एंसर हो जाएगा, कोशन नमर 93, कड़ा की आजाद हिंद फोज के अधिकारियों के लाल किले में चल रहे हैं मुकदमे में उनके पॉक्ष में निमली खित में से किष्णे वाकालत की थी, 93 का राइट एंसर हो जाएगा, ओफसन नमर D, यानि की, 93 का राइट सर, ओफसन नमर D हो जाएगा, यानि की सर, टीवी शपरू ने, ओफसन नमर D, राइट एंसर हो जाएगा, कोशन नमर 94 में कह रहा है, कि आपको जालियों वाला भाग हत्याकान के बिरूद में निमली खित में से किष्णे, वाय सराय की कार पड़िशन से त्याक पत्र दे द करते हैं, कोशन नमर 95 में कहड़ा है कि किसी जगह का स्थानिय समय 6 प्राता है, जबकि ग्रिन विच में टाइम 3 प्राता है, तो उस जगह का देशांतर रेखाई क्या होगी, पंचानवर कराइट इंसर हो जाएगा, आपसन नमर B, एन की 45 डिगरी पूरू हो जाएगी, निमलिखित में से कौन सा युग मुश्यू में लित है, 97 कर राइट इंसर हो जाएगा, आपसन नमर D, पनान गुडी तमिलनाडू जो दे रहा है, यह आपका शही है, यानि की पनान गुडी तमिलनाडू में इस्तित है, जबकि अन अस्थान प्रदत राजों में इस्तित नहीं है, यानि की आपसन नमर D, इसका राइट इंसर हो जाएगा, कौश्चन नमर 98 में कहुड़ा है कि निमलिखित भारती नदियों में से कौन एक्चुवरी बनाती है, अन्ठानबर के राइट इंसर हो जाएगा, आपसन नमर C, यानि की तापी नदी जो है, वह आपको एक्चुवरी बनाती है, अपसन नमर C, राइट इंसर हो जाएगा, कौश्चन नमर 99 में आपको कह रहा है कि भारत के किस राज में मानसुन का आगमुन सबसे पहले होता है, 99 कर इंसर हो जाएगा, अपसन नमर D, यानि की केरल में, और आज का अंतिम कौश्चन जो कह रहा ह आपको कि आयात और निर्यात पर लगाये जाने वाले कर को किस नाम से जाना जाता है, 100 कर आईट एंसर हो जाएगा, अपसन नमर C, यानि की शी माकर, तो दोस्तों यह प्रैक्टिस सेट जो हम लें कर आए थे, यह आपको बिहार दरोगा मिन्स का प्रैक्टिस सेट नमर 15 थ कर रहा है, और यह आपको 8 पी-म साम में यहाँ डिली प्रैक्टिस सेट आएगा, दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप मेने चनल पर नए है, तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें, इसे लाइक करना न भूलें, दोस्तों में शेर करें, फेस्बूक वार्शॉब, टे जिलाओ करें में, प्ली झाहे है, ग्ली ऑ्लीज वार्शॉब, टे एक कर दोस्तों में करें, दोस्तों में यहाँ आप्से इसे जProduक पूलें, जापको उक्र में आपसेPart large Christmas Day FM,